तो आज कल बालो की समसे से सब लोग बहुत परिशान है तो सोचा आपको क्यों रहे कैसी होम रेमेटी बता हूं जिससे आप उसे बालो में लगाए और चमतकार हो जाए तो बालो की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है जिसके लिए में इंग्रीडियंट आपकी किचन म बना लेना है तीनो को एक ही जब से मेजरमेंट करके एक बाउल में डालना है आपने और इसको दई के साथ मिक्स करना है अच्छी तरीके से तब तक मैं बताती हूं आपको इसके बैनेफेट्स यह तीनो चीजे जो होती हैं बालो के लिए बहुत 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 असरकार है और बालों में टेंटरफ का तो राम बान का इलाज करती है। अगर आप इसे रेगुलरली यूज़ करेंगे कम से कम थ्री मन्स तो आप रिजल्ट खुद खुद देखेंगे और वापस मुझे मेरे चैनल पे टूनने के लिए आएंगे। देखें मैं मजाध नहीं करी हूँ, यह बहुत ही अच्छी जिसे कहते हैं एक बहुत बटिया सा पैग है . और आप के बैल बहुत ही बड़िया तरीके से बढ़ेंगे ।istä जो सबसे कहास बात आपके बालों में ट्राइनस दूरा होगी और बालों पे जो आपकी टेंटरफ है वो बिल्कुल जड़ से गायब हो जाएगी राम बान है ये राम बान इसके अंदर आप खोड़ असा एक दो ड्रॉप ओलिव ओल भी डाल सकते हैं या फिर कोई भी ओल अगर आपके बाल बहुत ज्यादा ट्राए हैं और दही के साथ आपने उतना ही दही मिक्स करना है जितना आपको लगे ये पैक असानी से बालों में लग जाएगा खम ज्यादा से कोई फरक नहीं पड़ता और फिर उसको अच्छे से मिक्स करके section by section आपने बालों में अपलाई करना है और बाल बिल्कुल आपके दूले वे होने चाहिए देखे घर की चीज़ों को यूज करने का benefit यह होता है कि उससे कोई हाम नहीं होता अगर आप कोई भी किसी पी तरीके की अगर आप market के product यूज करते हैं और बालों में लगाते हैं क्योंकि आपके लिए वो नए होते हैं और बहुत जल्दी आप उसकी तरफ attract हो जाते हैं तो आप सोची सकते हैं आजकल मैंने सब के बाल देखे हैं बहुत ही ज़्यादा खराब हो रखे हैं कलर लगाने से और बाद में उनको दुबारा से पारलर में बुलाया जाता है इतनी महंगे महंगे product यूस किया जाते हैं पैसे ढ़ाई ढ़ाई तीन तीन अजार पांच-पांच हजार लगाते हैं और फिर result जीरो उतर बाद में वो रोतावा इंसान वापस आके कहता है मेरे बाल बहुत जड़ रहे हैं सर प्लीज आप एक बारी भारती के चैनल पर आके दुबारा से देखिए यह बहुत ही useful जिसे कहते है बहुत ही कारागर पैक है जिसे आप अपने बालों में लगाएंगे और मुझे जरूर याद करेंगे ठीक है और इस तरह से आपने बालों में अच्छे से अपलाए कर लीजे अच्छे से अपलाए करने के बाद आपने इसके अपने हाथों से आपने मसाज देना है और 45 मिनिट्स तक आपने इसको अपने बालों में लगा के रखना है और नॉर्मल वाटर से आपने बाल अपने धोलेने ठीक है उसके बाद आप अगले दिन आपने अपना हैट वाश करना है किसी भी नॉर्मल शैंपू से जो हर पलो और मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा पिग्मेंडेशन भी हो गया था यह आप देख सकते हैं मैंने इसको होम रेमेडी से ही खतम कर दिया है तो अच्छे ही अगर आपको इसके कि मैंने इसको किस तरह से अपलाई किया था अपने फेस पे तो मुझे कमेंड सेक्षन में जरूर बताईए और जल्दी से जाकी यह वाली होम रेमेडी जो मैंने बताई है इसको आप यूस करें और मुझे रिजल्ट बताईए कि आप रिजल्ट कैसा रहा मिलती हूँ आप से बहुत ही जल्दी एक बहुत ही बढ़िया से एक और हेर पैक के साथ तब तक आप इसे अपलाई करके मुझे जरूर बताना तब तक के लिए खुदा आफिज बाई बाई सी यू लव यू ओल